हेलो दोस्तों, आज की कहानी का शीर्षक है दो भाइयों का। मेरे प्यारे मित्रों, कहानी को अंत तक सुनिए और अंत में चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। एक बार दो भाई थे जिन्हें अपने पिता की जमीन विरासत में मिली थी। दोनों भाइयों ने जमीन को आधा आधा बांट लिया और हर एक अपने अपने हिस्से पर खेती करता था। समय के साथ बड़े भाई ने शादी कर ली और उसके छह बच्चे हुए, जबकि छोटे भाई ने कभी शादी नहीं की। एक रात छोटा भाई जाग रहा था। यह उचित नहीं है कि हम में से प्रत्येक के पास खेती के लिए आधी जमीन है, उसने सोचा। मेरे भाई के पास खिलाने के लिए छह बच्चे हैं और मेरे पास एक भी नहीं है। उसके पास मुझसे ज्यादा अनाज होना चाहिए। उस रात छोटा भाई अपने खलिहान में गया और गेहूं का एक बड़ा बंडल इकट्ठा किया। वह उस पहाड़ी पर चढ़ गया जो दोनों खेतों को अलग करती थी और अपने भाई के खेत तक पहुंच गया। गेहूं को अपने भाई के खलिहान में छोड़कर छोटा भाई मन ही मन प्रसन्न होकर घर लौट आया। इससे पहले उसी रात को बड़ा भाई भी जाग रहा था। यह उचित नहीं है कि हम में से प्रत्येक के पास खेती के लिए आधी जमीन है, उसने सोचा। मेरे बुढ़ापे में मेरी पत्नी और मेरी देखभाल के लिए हमारे बड़े बच्चे होंगे, पोते पोतियों का तो जिक्र ही नहीं, जबकि मेरे भाई के पास शायद कोई भी नहीं होगा। उसे कम से कम अब खेतों से अधिक अनाज बेचना चाहिए ताकि वह अपना भरण पोषण कर सके बुढ़ापे में सम्मान के साथ। इसलिए उस रात भी उसने चुपके से गेहूं का एक बड़ा बंडल इकट्ठा किया और पहाड़ी पर चढ़ गया। उसने अनाज अपने भाई के खलिहान में छोड़ दिया और मन ही मन प्रसन्न होकर घर लौट आया। अगली सुबह जब छोटा भाई अपने खलिहान में गया तो अनाज की मात्रा अपरिवर्तित देखकर आश्चर्यचकित रह गया। मैंने उतना गेहूं नहीं लिया होगा जितना मैंने सोचा था, उन्होंने आश्चर्यचकित होकर कहा। आज रात मैं निश्चित रूप से और अधिक ले लूंगा। उसी क्षण उसका बड़ा भाई भी अपने खलिहान में खड़ा था और वही विचार सोच रहा था। रात होने के बाद प्रत्येक भाई ने अपने खलिहान से अधिक मात्रा में गेहूं इकट्ठा किया और अंधेरे में उसे गुप्त रूप से अपने भाई के खलिहान में पहुंचा दिया। अगली सुबह भाई फिर हैरान और परेशान हो गए। तीसरी रात पहले से भी अधिक दृढ़ प्रत्येक भाई ने अपने खलिहान से गेहूं का एक बड़ा ढेर इकट्ठा किया, उसे एक गाड़ी पर लादा और धीरे धीरे खेतों के माध्यम से और पहाड़ी पर अपने भाई के खलिहान तक खींच लिया। पहाड़ी की चोटी पर चंद्रमा की छाया के नीचे प्रत्येक भाई ने दूरी पर एक आकृति देखी। यह कौन हो सकता है?
जब दोनों भाइयों ने दूसरे भाई के रूप और उसके पीछे खींचे जा रहे बोझ को पहचाना तो उन्हें एहसास हुआ कि क्या हुआ था। दोस्तों, कहानी को पूरा सुनने के लिए दिल से शुक्रिया। ऐसी और रोचक कहानियों के लिए रॉयल अंडरस्कोर संदीप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।